Welcome to my channel The Lawyers Room. आज का हमारा टॉपिक है दी Fair Trial, निष्पक्ष ट्रायल। सबसे पहले हम समझते हैं कि Fair Trial होता क्या है। Fair Trial एक ओपन कोर्ट में ट्रायल होता है, ना कि कोई बंद कमरे में, जहाँ पे एक इम्पार्शियल जज जो कोई पक्षपात नहीं करता है, वो हर पार्टी को, भले ही वो दोषी हो या विक्टिम हो, दोनों को इक्वली ट्रीट करता है और दोनों को फेयर अपॉर्चुनिटी देता है अपनी इनोसेंस प्रूव करने के लिए। आर्टिकल 21 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ये बोलता है कि किसी भी पर्सन को डिप्राइव नहीं करना चाहिए उसकी लाइफ और पर्सनल लिबर्टी के राइट्स के लिए, और इसी पे ये Fair Trial को भी इंक्लूड करता है इसमें। जनरल principal क्या होते हैं Fair Trial के? हमारा जो सिस्टम है वो एडवर्सरी ट्रायल सिस्टम के ऊपर फॉलो करता है और आदमी को जब तक इनोसेंट माना जाता है तब तक, जब तक कि वो गिल्टी साबित नहीं हो जाता और उसके अगेंस्ट ऑर्डर नहीं आ जाता। जो जज होता है उसको इंडिपेंडेंट होना चाहिए, बायस्ड नहीं, इम्पार्शियल होना चाहिए और कॉम्पिटेंट होना चाहिए, मतलब सक्षम होना चाहिए कोई भी डिसीज़न देने के लिए। नॉलेज ऑफ एक्यूजिशन का मतलब है कि एक्यूज्ड को उसके, उसने क्या ऑफेंस किया है उसका उसको नॉलेज होना चाहिए, पुलिस को उसको बताना चाहिए। राइट टू ओपन ट्रायल हम समझ ही चुके हैं कि ओपन कोर्ट में होना चाहिए, ना ही कि क्लोज रूम में। Right to free legal aid, जिसके पास भी पैसे नहीं है या अपने लिए advocate नहीं कर सकता। राइट टू रिमेन साइलेंस, कोई भी किसी को ज़बरदस्ती उसका गुनाह कबूल नहीं करवा सकता। Trial in the presence of accused, जो भी ट्रायल होगा वो एक्यूज्ड या उसके advocate की प्रेजेंस में होगा। Evidence to be taken in presence, जो भी प्रोसिक्यूशन से एविडेंस लेंगे वो एक्यूज्ड के प्रेजेंस में लिया जाएगा। प्रोटेक्शन अगेंस्ट इलीगल अरेस्ट, कोई भी इलीगली अरेस्ट नहीं कर जाएगा जब तक उसके पास वारंट नहीं होगा या फिर कोई पर्टिकुलर रीज़न नहीं होगा। राइट टू बेल, जब भी किसी को पकड़ेगा पुलिस वाला तो उसके पास बेल लेने का अधिकार है, ये पुलिस वाला उसको बताएगा, और अगर वो बेलेबल ऑफेंस है तो। Prohibition of double jeopardy, double jeopardy मतलब होता है कि एक ही मैटर के लिए, एक ही जो मैटर इशू में है उसके लिए बार बार ट्रायल होना या बार बार उसको सज़ा होना, तो वो प्रोहिबिट है इंडिया में। राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन, कोई किसी को ज़बरदस्ती अपना गुनाह कबूल करके और कोई को मजबूर करके कि वो अपना गुनाह कबूल करे ताकि उसको जेल हो जाए, तो उसके लिए भी उसके पास राइट होते हैं।
ये एक गोल्डन रूल है जो कनेक्ट करता है Fair Trial से कि एक्यूज्ड को तब तक इनोसेंट समझा जाए तब जब तक वो गिल्टी प्रूफ नहीं हो जाता, उसके ऊपर जो जो ऑफेंस लगे हैं उसका वो दोषी सिद्ध नहीं हो जाता। बहुत सारे केसेस हैं जिसमें बताया गया है कि speedytrial मतलब केस को जल्दी जल्दी चलाना एक वो भी Fair Trial का पार्ट है। ये आर्टिकल 21 के हिसाब से रूल करता है। जैसे कि केस है हुसैन हुसैनेरा Khatoon versus other and home secretary state Bihar, इसमें भी यही कहा गया था कि speedytrial जो है एसेंशियल फीचर है Fair Trial का। राइट टू speedytrial जो है वो आर्टिकल 21 से आता है, जहाँ पे बोलता है कि कोई भी स्टेज हो, भले ही वो इन्वेस्टिगेशन की हो, इंक्वायरी की हो, ट्रायल की हो, अपील की हो, रिवीजन की हो या रिट्रायल की हो, speedytrial बहुत ज़रूरी है, ना कि डिले करना हर चीज़ में, जनरली जिसे पुलिस डिले करती है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो रिमांड पीरियड होता है या ट्रायल कंक्लूड होने के पहले जो कन्विक्शन कर देते हैं उसको है ना एज शॉर्ट एज पॉसिबल होना चाहिए। और ये भी कहा गया है कि यह worry, anxiety, expenses, vocations, peace resulting, ये सारी चीज़ें लंबी होने से, प्रोलॉन्ग डिले होने से किसी इंसान को फेस करना पड़ता है, इसलिए जल्दी से जल्दी ट्रायल कंक्लूड करना चाहिए। Article 6 of human right act ये भी हमको यही बोलता है कि protect your right to, to have a fair trial in a reasonable time. एक वेरी इंपॉर्टेंट maxim है कि like as per black stone, Blackstone ratio कि it is a better that ten guilty person escape rather than one innocent person suffer. दस लोग जो गुनहगार हैं भले वो एस्केप हो जाएं, छूट जाएं, बट एक इनोसेंट सफ़र नहीं करना चाहिए। एक और maxim है e incumbit probatio qui dicit non qui negat, मतलब जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो उस आदमी के ऊपर लाई करेगा जो कि यह बोल रहा है कि ऐसा हुआ है, ना कि जो डिनाई कर रहा है। Speedy trial as a part of fair trial, इस पे काफ़ी केसेस भी आए हैं, जैसे Babu Singh versus state of UP. फिर speedytrial जो है वो पार्ट है right to life and personal liberty as per article 21।
ये केस में बताया गया था Kartar Singh versus state of Punjab. Accused person has right to cross examination and adduce his evidence, मतलब उसको सामने वाली प्रोसिक्यूशन का क्रॉस एग्जामिन करने का और अपने एविडेंस प्रेजेंट करने का उसके पास राइट होता है। ये बताया था मोहम्मद हुसैन जुल्फ़िकार वर्सेस Delhi में, जहाँ पे sixty five, fifty six witness थे, जिसमें से सिर्फ एक का क्रॉस हुआ था और उसको दोषी ठहरा दिया था, जिसको सुप्रीम हायर कोर्ट ने ऑर्डर किया था और साइड उसको सेट असाइड कर दिया था, मतलब खारिज कर दिया था कन्विक्शन को। ये हमने डिस्कस किया ही था कि एक्यूज पर्सन जो होता है वो ट्रायल जो भी हो उसकी प्रेजेंस में होना चाहिए। बट सेक्शन 317 ऑफ CRPC ये भी बोलता है कि कोई कंडीशन ऐसी होती है जहाँ पे विक्टिम डरा हुआ रहता है, तो उस केस में कोर्ट का ये डिस्क्रिप्शन होता है कि उसको एक्स एक्यूज के प्रेजेंस में ट्रायल करना है कि एक्यूज के एब्सेंस में ट्रायल करना है, बट एक्यूज का advocate हमेशा प्रेजेंट रहना चाहिए। Double jeopardy भी जो है वो एक Fair Trial का पार्ट है। इसमें भी काफ़ी Maxims हैं और सभी Maxims का यही कहना है कि कोई भी आदमी एक ही ऑफेंस के लिए बार-बार पनिश नहीं किया जा सकता। सेक्शन 300 ऑफ CRPC भी यही बोलता है कि पर्सन किसी एक ऑफेंस में अगर कन्विक्ट हो गया है या एक्विटल हो गया है तो उसको उसी ऑफेंस के लिए फिर से ट्रायल नहीं किया जा सकता। Article 20 sub clause 2 of Indian constitution भी ये बोलता है कि no person shall be prosecuted and punish for the same offence more than once. अच्छा, ये ट्रायल कहाँ कहाँ पॉसिबल है? तो ट्रायल वहाँ पॉसिबल है, फिर से ये ट्रायल कहाँ कहाँ पॉसिबल है? ये ट्रायल तब पॉसिबल है जबकि ट्रायल कोर्ट जिसने ट्रायल किया है वो कॉम्पिटेंट ही नहीं था। सेकंड, अगर कंसेंट ली जाती है स्टेट गवर्नमेंट के कि फिर से ट्रायल हो तो for for any different offence और फॉर एनी डिफरेंट चार्ज, तो फिर वापस से ट्रायल किया जा सकता है। सेक्शन 178 ऑफ CRPC हमको बताता है कि ट्रायल और इंक्वायरी का पेस, प्लेस क्या होना चाहिए। तो ट्रायल और इंक्वायरी का जुरिस्डिक्शन वो एरिया हो सकता है जहाँ पे, जहाँ पे हमको प्रॉपरली पता नहीं है और सेवरल एरिया में ऑफेंस हुआ है, तो उन किसी भी एरिया में ऑफेंस का ट्रायल हो सकता है। या तो फिर ऑफेंस, आधा ऑफेंस इस जगह पे वो ए जगह पे हुआ है और आधा ऑफेंस बी पे हुआ है, तो दोनों जगह हो सकता है। या फिर ऑफेंस ए से लेके बी तक हर, जैसे कि आ, कोई किडनैप करके ले गया ए प्लेस पे और मर्डर किया बी प्लेस पे, तो इसका ए प्लेस पे भी हो सकता है ट्रायल और बी प्लेस पे भी हो सकता है।
या तो फिर बोले कि कोई भी ऑफेंस ऐसा है कि ये यहाँ पे भी प्लांट बम बॉम्ब प्लांट कर दिया, यहाँ पे भी कर दिया, यहाँ पे भी बॉम्ब प्लांट कर दिया, यहाँ पे भी बॉम्ब प्लांट कर दिया, तो सारी जगह पे ऑफेंस का ट्रायल हो सकता है। अगर एक जगह कुछ प्लानिंग हो रही हो किसी घटना को करने की, या फिर दूसरी जगह घटना हो रही हो, तीसरी जगह का वो व्यक्ति है, तो हर जगह वो ऑफेंस का ट्रायल हो सकता है। Article 22 of Indian constitution काफ़ी प्रोटेक्शन देता है एक्यूज्ड को जब उसको अरेस्ट किया जा सकता है, करते हैं और उसको डिटेंशन करते हैं। सबसे पहले तो उसको उसके ग्राउंड्स पता होना चाहिए कि उसको किस वजह से अरेस्ट किया है। दूसरा, उसको राइट होता है कंसल्ट करने का advocate से, तो यह उसको पुलिस को बताना पड़ेगा कि आपका राइट है और आप वकील कर सकते हैं। तीसरा कि आपको जो नियरेस्ट मजिस्ट्रेट है जहाँ पे भी आपने अरेस्ट किया है उस वहाँ पे उन उस व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि तीन क्रिमिनल केस में तीन महीने से ज़्यादा डिटेंशन में नहीं रख सकते और आपको चार्जशीट प्रेजेंट करना पड़ती है। एक और इम्पॉर्टेंट है आर्टिकल 14, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये क्या बताता है कि लॉ के सामने सभी इक्वल हैं। होप आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ subscribe कीजिए। Thank you.